Good morning students. Welcome to online classes. I am your subject teacher and my subject is class 6 Hindi. Now today we are going to start new chapter, chapter 2 Her Pher. तो जैसा कि बच्चों आज हमने चैप्टर टू हेर फेर चैप्टर का शिक्षण शुरू किया है, तो हम चैप्टर को पढ़ेंगे और समझेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं, एक गरीब मजदूर सारे दिन खून पसीना एक कर देने वाली मेहनत करने के बाद सांझ के समय दो आने अपनी फटी पुरानी चादर के कोने में बांधकर शहर से निकला और मजदूरों की बस्ती की तरफ चला। बहुत दूर उसने अपने कच्चे झोपड़े के धुओं को आकाश में चक्कर काटते देखा और देखते ही समझ गया कि उसकी माँ उसके लिए खाना बना रही है। तो जैसा कि बच्चों बताया जा रहा है कि गरीब मजदूर दिन भर खून पसीना एक कर देने वाली मेहनत करने के बाद सांझ के समय अपनी फटी पुरानी चादर के कोनों में दो आने को बांधकर शहर की ओर निकला और मजदूरी करने के बाद वह कच्चे झोपड़े से निकलने निकलते हुए धुओं को देखकर यह समझ गया कि उसकी माँ उसके लिए खाना बना रही है। वह नंगे सिर नंगे पांव जा रहा था। उसके घर से उसके घर में सिवाय उसकी बूढ़ी माँ के कोई सगा ना था। उसके घर में एक चूल्हा और दो चार बर्तनों के अलावा और कोई साजो सामान न था, मगर फिर भी वह खुश था। उसकी चादर में दो आने बंधे थे और दिल में आशा भरी थी। वह काफ़ी गरीब था बच्चों, लेकिन उसके फिर भी आशा क्या थी, वो बहुत ज़्यादा उसमें आशा भरी हुई थी उसके दिलों में। वह बहुत खुश रहता था। सामने से एक बारात आ रही थी। मजदूर ने उसे देखा और उसका ख्याल आया, हो सकता है कभी मेरा भी ब्याह हो, मेरी भी ऐसी बारात निकले। जब सामने से वो रास्ते में जा रहा था तो एक बारात आ रही थी। मजदूर ने उसे देखा और उसे ये ख्याल आया कि हो सकता है कभी मेरा भी ब्याह हो, मेरी भी ऐसी बारात निकले। उस समय मैं कितना खुश होऊंगा, मेरे साथ साथ बाजे बज रहे होंगे। और बारात के आगे चल रहे नौकरों ने उससे कहा, एक तरफ हट जा छोकरे। बारात के आगे चलने के साथ जो नौकर जा रहे थे वो उनने क्या बोला मजदूर को कि एक तरफ हट जा छोकरे। मजदूर के ब्याह की कल्पना मिट्टी में मिल गई। और खींचकर बोला, क्यों हट जाऊं, सड़क सिर्फ तुम्हारी नहीं है, इस पर हम भी चल सकते हैं। तो मजदूर ने बोला, क्यों हट जाऊं, ये सड़क सिर्फ तुम्हारी नहीं है, इस पर हम भी चल सकते हैं। बारात वालों ने उसे पीटा, उसकी चादर फाड़ दी और उसे उठाकर सड़क के किनारे झाड़ियों में फेंक दिया। बारात चली गई। बारात के बाजों का शोर धीरे धीरे दूर जाकर शहर के प्रकाश में विलीन हो गया। अकेला मजदूर था।
उसके चारों तरफ़ सन्नाटा था, निराशा का अंधेरा था और दुखी दिल की आहें थी। वह घुटनों के बल धरती पर बैठ गया और अपनी सजल आँखों से आकाश की ओर देखकर बोला, हे प्रभु, हमारे पास न धन दौलत है, न महल अटारी है, न नौकर चाकर है, फिर तूने हमें पैदा क्यों किया? क्या सिर्फ़ इसलिए कि हम अमीरों के नौकर आए और हमारे, हमें मार पीट कर सड़क, उठाकर सड़क के किनारे फेंक दें? आखिर दुनिया को हमारी क्या ज़रूरत है? वो अपनी परिस्थितियों से परेशान होकर ऊपर वाले से बोलने लगा कि हमें इस दुनिया में क्यों भेजा जब हमारे पास धन दौलत नहीं है, महल अटारी नहीं है, नौकर चाकर नहीं है, तो दुनिया में हमारी आखिर क्या ज़रूरत है? कई वर्ष बीत गए। मजदूर ने जी जान से काम किया, दिन रात, दिन का आराम बेचा, रात की नींद बेची, शतरंज की चालें चली, छल कपट धोखे ये से धन कमाया और धनी बन गया। जब कुछ वर्ष बीत गए तो मजदूर ने अपनी जी जान लगा दिया, अपनी नींद को हम बेचकर शतरंज की चाल चली, छल कपट किया और उससे वह धनी बन गया। अब वह मजदूर न था, अपने नगर का नामी रईस था। उसके संदूकों में रुपए और मोहरें भरी थी। उसके पास रहने के लिए विशाल महल था, उसकी सेवा के लिए दास दासियाँ थीं, उसकी सवारी के लिए घोड़े और पालकियाँ थीं। लोग उसके सामने सिर झुकाते थे। उस, उसकी मेहनत के बाद वो मजदूर नहीं रहा, वो रईस बन गया। उसके पास मोहरें थीं, उसके पास नौकर थे, विशाल महल थे, दासियाँ थीं, जिसके पास उसकी सवारी के लिए घोड़े भी उसके पास थे। एक दिन साँझ के समय वह पालकी पर सवार अपने घर लौट रहा था कि एकाएक उसकी पालकी रुक गई। उसने नौकरे से पूछा, क्या है? एक दिन साँझ में वह पालकी पर सवार होकर लौट रहा था तो एकाएक वह अपनी पालकी को रोककर अपने नौकरों से पूछता है, क्या है? तो सरकार मजदूरों की बारात आ रही है। उन्हें कहा उन्हें कहा, एक और हट जाएँ। तो वो बोल रहा है, सरकार मजदूरों की बारात आ रही है, उन्हें कहा एक और हट जाएँ। तो वे कहते हैं, सड़क सिर्फ तुम्हारे लिए नहीं है, इस पर हम भी चल सकते हैं। उनकी इतनी हिम्मत, सबको डंडे मारकर भगा दो। ऐसा बोलने के बाद कि सड़क सिर्फ तुम्हारी नहीं है, उस पर हम भी चल सकते हैं, तो नामी रईस ने अपने मज़दूरों से कहा कि सर, उनकी इतनी हिम्मत, उन्हें डंडे मारकर भगा दो। बाकी बच्चों हम अगले क्लास में करेंगे। तो घरों में रहिए, सेफ रहिए। Stay safe, stay home.